हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में आपको कक्षा 9वीं विषय संस्कृत का पेपर बताने वाले हैं, जो कि अर्धवार्षिक पेपर है 2021-22 का। देख सकते हो पूर्णांक 80 मार्क्स का है और यही पेपर है जो कि यूट्यूब पर एकदम से वायरल चल रहा है, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को बताया जाए। तो देखिए यहाँ पर इसमें जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं आपको अभी के अभी सभी को याद करना है, अच्छे से पढ़कर जाना है, एक बार रिवाइज करके जाना है। तो प्रश्न क्रमांक 1 में देख सकते हो आप विकल्प दिए गए हैं। तो प्रश्न क्रमांक 1 से 5 तक तो विकल्प ही विकल्प होते हैं, संधि, समास, प्रत्यय और आप जानते हो जो भी आते हैं लिंग वगैरह। तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर उचित विकल्प चुनकर लिखना है। तो यहाँ पर आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो प्रश्न क्रमांक 1 आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद में आता है प्रश्न क्रमांक 2। प्रश्न क्रमांक 2 के अंतर्गत क्वेश्चन दिए गए हैं और साथ में विकल्प भी दिए गए हैं, तो ध्यान रखना है। देखिए का नंबर में देखिए 4 ऑप्शन दिए गए हैं, एक सही होगा इसमें से। ठीक है, तो 4 ऑप्शन में से आप एक सही कर लगाइए, यानी कि आप पढ़ लीजिए इसे ध्यान से। इसी प्रकार सभी विकल्प दिए गए हैं, तो आप सभी को ध्यान से देख लीजिए और इसे सभी के आंसर आप देख लीजिए। ठीक है, चलिए इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीसरा देखते हैं, जिसमें देख सकते हो आप खालिस्तान मतलब कि विकल्पीय क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इनको भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हो का नंबर का दिया हुआ है, फिर खा नंबर का है, गा है, फिर घा है। ठीक है, तो चारों आप विकल्प ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 4, तो इसमें भी विकल्पीय क्वेश्चन दिए गए हैं, तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो प्रश्न क्रमांक 4 का। ध्यान से आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और सभी को अभी के अभी अच्छे से आंसर सभी के देख लेना है। अपनी बुक, पुस्तक, गाइड, परीक्षा अध्ययन जो भी हो सभी में इसके आंसर आपको मिल जाएंगे, तो पढ़ लेना है आपको ध्यान से। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 5। तो प्रश्न क्रमांक 5 में भी देख सकते हो आप क्या करना है आपको। का नंबर में देखिए आदौ लिखतेषु तृतीय विभक्ति अस्ति, तो सभी की आपको तृतीय विभक्ति लिखनी है जो कि यहाँ पर दिए गए हैं, सभी की तृतीय विभक्ति लिखना है। पुस्तक से शब्द शब्दस्य चतुर्थी विभक्ति, तो यहाँ पर देखिए चतुर्थी विभक्ति लिखना है आपको। यहाँ पर इसी प्रकार गा और घा देख लीजिए आप, जो भी पूछा गया है इसमें अच्छे से लिखना है आपको। इसके बाद प्रश्न क्रमांक 6 है, तो प्रश्न क्रमांक 6 को भी ध्यान से देख लीजिए, पृथक पृथक करके लिखना है यहाँ पर। इसके बाद प्रश्न क्रमांक 7 आता है, तो इसे भी आप ध्यान से देख लीजिए। ठीक है, भिन्न वर्गीय पदानि चित्वा लिखता है, यानी कि भिन्न वर्ग करके इसमें लिखना है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 8। प्रश्न क्रमांक 8 में जो छायांकित भाग है इसको प्रश्न निर्माण क्रोध, यानी कि आप देख सकते हो इसमें से 3 करना है लेकिन 4 दिए गए हैं, तो आपको चारों अच्छे से पढ़ लेना है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 9, तो इसे भी आपको अच्छे से कंप्लीट करके जाना है, क्योंकि प्रश्न क्रमांक जो 9 है यहाँ से होते हैं प्रश्न उत्तर चालू, जो कि आपको संस्कृत भाषा में लिखने पड़ते हैं। तो यहाँ पर सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से याद कीजिए, ठीक है, और इसे मतलब बिना देखे एक बार लिखने की कोशिश कीजिए ताकि आपको याद हो जाए। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक 10 देख सकते हो, इसमें आपको क्या करना है, संस्कृत भाषायाम उत्तरम लिखत, इसमें भी आपको प्रश्न दिए गए हैं, इनके उत्तर लिखना है। ठीक है, इसके बाद प्रश्न क्रमांक 11 आता है, जिसमें आपको क्या करना है, संस्कृत भाषायाम उत्तरम लिखत, यानी कि इसमें भी 2 क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इसे भी अच्छे से आपको पढ़ लेना है। अब आता है प्रश्न क्रमांक बारह, इसमें क्या पूछा जाता है, रिक्त स्थान आते हैं, तो सभी के आंसर भी यहाँ पर आप देख सकते हो, सभी दिए गए हैं, बस आपको सही करके लिखना है कि कौन सा कौन का होगा। तो यहाँ पर सभी रिक्त स्थान आप देख सकते हो। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तेरह, तो इसे भी आप अच्छे से गद्यांश को पढ़िए और इसमें जो भी क्वेश्चन किए गए हैं इसे अच्छे से कंप्लीट कीजिए। टाइम कम है तो आपको अभी के अभी इस पेपर को अच्छे से सॉल्व करके देखना है। प्रश्न क्रमांक चौदह है, इसमें आप देख सकते हो सही जोड़ी पूछी गई है, तो सभी सही जोड़ी को आपको अच्छे से कवर करके लिख देना है, ठीक है, यानी कि इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना है। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक पंद्रह, प्रश्न क्रमांक पंद्रह को भी ध्यान से देखना है आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गद्यांश दिया गया है, तो इसमें देखिए क्वेश्चन दिए गए हैं कुछ, तो गद्यांश में से आप सभी कर सकते हो। इसके बाद प्रश्न क्रमांक सोलह है, तो इसे भी आप अच्छे से कंप्लीट कीजिए। तो इस प्रकार इसमें इस वीडियो में आपको जितने भी क्वेश्चन बताए गए हैं सभी को एक बार रिवीजन करके पेपर देने जाइए, ठीक है। वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हो। Thank you.